अधिवंजन चौधरी जी अपना वक्तव ये दे रहे थे उसमें उन्होंने कहा कि मैं ओर मेरे पार्टी के अध्यक्स बंगाल जाते हैं मैं गया तब मैं विशव भारती में गया सांतिनी कितन में गया और गुरुवर टागोर की खुर्ची पर मैं बैठ गया अब बड़े जिम्मेदार व्यक्ति है उसक्त में उनको बासान के अंदर टोकना नहीं चाहता था मगर जो सत्य नहीं है वो इस सदन के रेकॉर्ड पर रहना भी नहीं चाहिए तो मेरा विनमरदाई तो होता है कि मैं स्पष्टता आपके माध्यमसेद सदन के सामने रखू और देश के सामने भी रखू मनेवर मेरे पास विश्व भारती के उपकुल पति का पत्र है जिसमें मैंने उनसे स्पष्टता मांगिये कि सारे फोटो का विडियोग्राफी का एनालिसिस करकर बताया जाए कि कहीं में बेठा हूँ उन्होंने स्पष्ट किया है कि असी कोई गटना नहीं हुई जहां पर मेरे बेठने का जिक्र किया है वे खिरकी है और खिरकी पर सभी को बेठने की व्योर्ष्ट मानेवर उसी स्थान्पर भारत की पुर्वर राष्ट्रपती है वी बैठी है प्रणाउदा भी बेठ है स्री राजीव गांधी भी बेठी है और मैं भी बैठा हूँ और बंगलादेश की प्रदानमंत्री जब आई तब भी उन्होंने समारीका के अंदर उसी स्थान पर बैठ कर अपनी टिपणिया लिखी है मेरा इतना ही कहना है कि सब जब हम इस सदन में बात करते हैं तो बात करने के पहले तथ्यों को जाचना चाहिए परकना चाहिए सोस्यल मीडिया से उठा कर हम यहां पर रख दे तो इस सदन की गरीमा को खशती होती है मानेवर मैं इसमें इनका दोस्त नहीं देखता उनका पार्टी का जो बैग्राउंड है उनके कारण इनकी गलती होगे मानेवर मैं तो नहीं बेठा मैं तो नहीं बेठा वो खुर्शी में लगर मेरे पास दो फोटे फोटोग्राफ निकले हैं स्री जवालाल नहरू जी उस खुर्शी में बेटे हैं जहां पर टागोर बेठा को यह रेकोर्ड पर है फोटोग्राफ और दूसरा फोटो है स्री राजी गांदी का वो टागोर साब के सोफे में बैठ कर आरम से चाय पी रहे हैं तो इसके कारण इसके कारण उनके मन में गलत फ्यमी हो सकती है मगर मेरा कृपया आप से अनुरोध है कि रेकोर्ड को सपष्ट कर दिया जाए और इस बात को मैं जो दादा की अपिल पर इसको सदन के पटल पर भी रखना चाहता हूँ जिससे हमेशा के लिए ए रेकोर्ड का हिस्सा बने दूसरी बात मानेवार दूसरी बात कि जो इस सदन में नहीं है इसका उलेख अरे सुरस बैठ जाओ भी या ऐसे नहीं खड़े होते इसका उलेख यहां पर नहीं होता है जो सदन में नहीं है उपस्ति तो उसके नाम का उलेख करना यहां मरियादा होगी फिर भी मेरे पार्टी के डेश के नाम का उन्होंने उलेख किया वो भाषन को भी मैंने पूरा सुना है मैं आज उनको चैलेंग देता हूँ अगर नड़ा साब ऐसा बोले है तो वो रेकोर्ड पर रखे कहीं नड़ा साब ऐसा नहीं बोले है जो कल उनोंने कहा है ये दोनों बाते सत्य से बहुत दूर है इसलिए इसको रेकोर्ड पर से ये आप से दादा बेठी है ये दादा फिचर बन जाई है बात में मैं आपका विध्यार्थी बनता हूँ मानेवर इसको इसको आप प्रोपेशने बेठ जाई है मानेवर मेरा आप से निवेदन है कि कुपा करकर record को correct करना चाहिए और correct करने के लिए मैंने जो ये बात करिए ये photograph और सांतीने केतन के उपकुल पति का पत्र जो है इसको record पर रखने की आप मुझे अनुपती दीजिए